क्या हुआ यार मैम, बहुत कंफ्यूजन है, समझ ही नहीं आ रहा है कहाँ से पढ़ूँ, कहाँ जाऊँ, कैसे देखूँ, क्या टफ है क्या इजी है। चैप्टर्स को उठाता हूँ, पढ़ता हूँ, भूल जाता हूँ, फिर इजी और हार्ड कुछ समझ में नहीं आता है। इधर आओ, हम करते हैं कुछ कुछ तो कर ही लेंगे, ज़्यादा तो कुछ कर नहीं सकते पर कोशिश करेंगे कुछ करने की। अब क्या है ना कि अब इतना वक्त नहीं है कि आप ये सोचो या वो समझो या जानो या चीज़ें स्ट्रेटजी अलग से बनाओ। जहाँ से मिल रहा है लो वहाँ से, हम देते हैं आपको स्ट्रेटजी। तो मैथ्स सही है, मैथ्स में ना चीज़ें इजी क्या होती हैं, हार्ड क्या होती हैं, इसलिए ना मैथ्स मैथ्स को ना बहुत बचपन से ही ना डिपेंड करके पढ़ाया जाता है, भाई ये पढ़ ले, इस पर डिपेंड आगे वाला है। तो हम इसलिए मैथ्स को ना चीज़ों को ना बहुत लाइन से पढ़ते हैं, लाइन अप करके पढ़ते हैं, भाई ये चैप्टर के बाद ये चैप्टर क्यों है, इसका भी एक अलग से कोई ट्रिक होता है, क्यों? क्योंकि इस पर ही डिपेंड करता है। तो पहले एक हम कुछ थर्टी फोर्टी परसेंट का देख लेते हैं कि ईजी कौन सा हो सकता है, जिसको आप बिना पढ़े एक नया चैप्टर पढ़ सकते हो, तो वो देख लेते हैं, एटलीस्ट वो तो डिस्कस कर लें। हाँ मैम वही करा दो, एटलीस्ट कम से कम कुछ तो हो जाए, because math में इतना इंटरेस्ट है नहीं, घर वालों ने मैथ्स दिला दिया है, पढ़ना तो पड़ेगा, टॉप नहीं करना है, एटलीस्ट कुछ तो अच्छे मार्क्स ला दूँ, सेवेंटी एट्टी मार्क्स ला के अच्छे से मार्क्स तो लेकर आए। और आज के ज़माने में मैम आप देख ही रहे हो नाइन्टी एट्टी परसेंट बहुत ज़रूरी है, वरना कुछ नहीं होने वाला। तो कुछ करेंगे, देखते हैं क्या करते हैं। अच्छा इधर देखिए, मैंने कुछ ईजी ईजी तो कुछ होता ही नहीं मैथ्स में, मैथ्स में सब ईजी है, सब हार्ड है नहीं तो सब ईजी है। तो ईजी क्या होता है? Matrices, determinant, application of derivative, vector algebra, three D and L P P. ये जो है ना आपके मैट्रिसेस जो है ये किसी पर डिपेंड नहीं करता, और इजी भी है, इजी तो बहुत है मैट्रिसेस, और इससे क्वेश्चन भी अच्छे खासे पूछ लेता है बोर्ड्स, इवन बोर्ड से क्यों, सब जगह इसके क्वेश्चन अच्छे खासे पूछे जाते हैं। तो मैट्रिसेस हो गया, अब उसी पर डिपेंड करता है डिटर्मिनेंट। मैट्रिसेस पढ़ लिया, डिटर्मिनेंट थोड़ा सा अधिक लगा के वो भी पढ़ लिया, तो ये दोनों तो बहुत ईजी है, है कि नहीं? अब देखते हैं, हाँ भाई इजी है ये। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, भाई एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव तो मुझे यहाँ तक लगता है सबको इजी लगता है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। बच्चे क्या करते हैं, पीछे का ना वो क्या है उससे नहीं मतलब है, फॉर्मूले लट लिए मैम, सॉल्व करना सीख लिया। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव तो बहुत ईजी है, इंटीग्रेशन से, इंटीग्रेशन तो बहुत हार्ड लगता है मैम, पर इंटीग्रेशन तो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का उल्टा ही तो है, ऐसा नहीं करना है भाई, लेकिन हाँ ईजी है ये, पढ़ सकते हैं इसको ईजिली। अब आते हैं वेक्टर एल्जेब्रा। भाई मैं तो कहती हूँ कि सबसे पहले कुछ पढ़ना है ना तो इनको पढ़ के हटा दो। क्यों? क्योंकि वेक्टर एल्जेब्रा ना ये इंडिपेंडेंट है, एकदम इंडिपेंडेंट क्वेश्चन आते हैं इससे, पर जितना पढ़ा है ना उसके फिक्स है। कोई भी बुक उठा लो आप, हर जगह उतनी क्वांटिटी में है, उतना ही है, नंबर ऑफ क्वेश्चन फिक्स है, मेथड फिक्स है, सब कुछ फिक्स है। बस आप ना वो वो देख लो कि कितने टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन तो फंसना ही फंसना है, मतलब एक क्या मतलब क्वेश्चन फंसते हैं। तो वेक्टर एल्जेब्रा तो बहुत ईजी लगता है मुझे, मतलब मुझे तो बहुत ईजी लगता है, पढ़ाना ही क्या है इसमें भाई। अब उसी पे डिपेंड करता है थ्री डी।
तुरंत थ्री डी पढ़ खत्म कर दो, ये भी ईजी है। इनसे एक फिक्स टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब L P P, L P P तो आपको पता ही है क्या होता है, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रोग्राम होता है। इसका वन शॉट देखो और खत्म हो गया। इसमें तो बहुत ईजी क्वेश्चन बनता है और इसमें थोड़ा सा लॉन्ग आंसर का क्वेश्चन बन जाता है, लेकिन ईजी बनता है। ये सारे चैप्टर तो बहुत ईजी है। हाँ मैम अब तो हो जाएगा, ये तो कर लेंगे, सबके वन शॉट उठा के देख लिए। और इन पे क्या है ना, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो देखना है, वो जो हम आपको देंगे, हम आपको खुद देंगे वो सारी चीजें, ठीक है। तो इसको तो हाँ मैम ये तो हो गया। अब देखते हैं ये क्या है। बाप रे भाई साहब, रिलेशन एंड फंक्शन, मैम ये तो आज तक ही नहीं आया मुझे, पता नहीं क्या पढ़ा देते हैं, इलेवेंथ में कुछ और पढ़ा देते हैं, ट्वेल्थ में कुछ और पढ़ा देते हैं। भाई ये टफ है, पर ये रिलेशन एंड फंक्शन जो है ना, जान है ये सारे चैप्टर्स का। तो आप जब जान ही, दिल दिल है ये, दिल ही काम करना बंद कर देगा तो ये तो कुछ नहीं समझ में आएगा। तो दिल को हेल्दी रखना है, एक्सरसाइज करते रहना है, अच्छी चीजें खाते रहना है, तो इसको पढ़ना है, दिल को प्रॉपर अच्छे से रखना है। तो रिलेशन एंड फंक्शन को ना अच्छे से पढ़ो, कंफ्यूज होना ही नहीं है इसमें। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है फंक्शन, बट इसको अच्छे से क्लियर करो। और ये डिपेंड करता है इलेवेंथ क्लास के रिलेशन एंड फंक्शन पे और सेट पे, उसे पढ़ लो भाई, कहीं से भी वन शॉट वीडियो उठा लिया हमारा चैनल का, पढ़ लिया, खत्म कर दिया। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, मैम क्या ही उल्टा पुल्टा होता भी नहीं है, फिर भी हम प्रूव करते हैं भाई। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स पॉसिबल भी नहीं होता है, फिर भी कराते हैं भाई। अब मैथ्स है ना, अब मैथ्स वाले पागल ही होते हैं, तो अब नहीं होता है फिर भी कराते हैं हम, तो करेंगे ना कहीं ना कहीं से। तो कोशिश करो कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़ लो, वो इस, ये उस पर डिपेंड करता है, ये सारे चैप्टर्स ना डिपेंड करते हैं एक दूसरे पे, उसे पढ़ लो, इनवर्स यूं हो जाएगा फिर। अब क्या है, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी है। मैम समझ ही नहीं आता मैम ये क्या ही है ये आफत। भाई continuity, differentiability, limit and derivative तो डिपेंड करता है, जो इलेवेंथ में पढ़ के आए, नहीं पढ़ा क्या? पढ़ो ना फिर, वन शॉर्ट वीडियो देखो जो आने वाला है चैनल पे बहुत जल्दी, ठीक है। तो कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी पूरा टोटली उस पर डिपेंड करता है, तो ये वहां से सॉल्व हो जाएगा। इंटीग्रेशन, ये सबकी प्रॉब्लम है। इंटीग्रेशन पढ़ना है ना, ये पढ़ लिया ना आपने, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव ये पढ़ लिया ना आपने, इंटीग्रेशन भी हो जाना है फिर उसके बाद। और इंटीग्रेशन पर डिपेंड करते हैं ये दोनों chapters, application of integration and differential equation, ये दोनों के दोनों चैप्टर्स इसी पर डिपेंड करते हैं। सोचो पांच चैप्टर एक दूसरे से इंटर रिलेट करते हैं, ये ये और ये तीनों। और स्टार्ट कहाँ से होता है? इलेवन के लिमिट एंड कंटिन्यूटी से, limit and sorry limit and derivative से स्टार्ट होता है। वही छोड़ दिया होगा, क्या ही पढ़ना है, हटाओ भाई, छोड़ा क्यों, ये पांच तो रहेगा ना उसके चक्कर में। अब आते हैं प्रोबेबिलिटी, पढ़ा है ना इलेवेंथ में, इलेवेंथ का कुछ नहीं छोड़ना है भाई, बेसिक पढ़ के आना है सब। वन शॉट देखो, इसे कंप्लीट करो, इससे क्वेश्चन बनते हैं बड़े वाले छोटे वाले, सारे क्वेश्चन बनते हैं इससे। तो यही है टफेस्ट जो चैप्टर होते हैं वो कहीं से टफ नहीं होते हैं, बस प्रॉब्लम होता है कि हमने उनका बेस छोड़ रखा होता है, इसलिए आके एंड में हमें वो टफ लगते हैं। तो ये टफ चैप्टर, ये है इजी चैप्टर्स। तो पहले इन्हें खत्म कर लो, वन शॉट वीडियो उठा के, और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर जाओ। ये आ गए टफ चैप्टर, देखो ये किस पे किस पे डिपेंड करते हैं, उनके वीडियो देख लो एक बार, फिर इनके वीडियो देख लो, चैप्टर सॉल्व, प्रॉब्लम सॉल्व। अब इधर उधर घूम रहे हो, मुंह मुंह बना के घूम रहे हो, क्यों घूम रहे हो भाई? इधर है ना अड्डा, साइंस पे आओ फटाफट, साइंस अड्डा पे आओ, सब फटाफट चीजों को उठाओ और सॉल्व करो, ठीक है। सबको राम राम आपकी अनु मैम की तरफ से, जो हमने शुरू में नहीं बोला। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. खुश रहो और अच्छे से एग्जाम की तैयारी करो।